बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। PK propertyguide से मैं आपका होस्ट चौधरी कामरान। सोसाइटी की वीडियो के साथ मैं आज हाज़िर हुआ हूँ। वो सोसाइटी मेन एक्सप्रेस वे के ऊपर ही है, प्रॉपर सीडीए से रजिस्टर्ड है, Jinnah Garden जिसका नाम है, federal government employees cooperative housing society proper इसका नाम है और शॉर्ट नेम Jinnah Garden है। ये कोरंगी टाउन का फ़ेज़ टू है। इसके बारे में आज कंप्लीट डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा कि इसके अंदर क्या क्या साइजेस हैं प्लॉट्स के, कितने परसेंट ये डेवलप है, कितने परसेंट नॉन डेवलप है और जो नॉन डेवलप है वो कब तक डेवलप होगी, इन सारी डिटेल के साथ आज हाज़िर हूँ और बाकायदा इनकी प्राइसेस भी मेंशन करूँगा। वीडियो की डिटेल में जाने से पहले मेरी रिक्वेस्ट होगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के आइकन को प्रेस कर दें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें कि मुझे इसमें मोटिवेशन मिले। जी, वीडियो की डिटेल में चलते हैं। Jinnah Garden सोसाइटी एक ऐसी सोसाइटी है जो इसकी दो एंट्रेंस हैं। एक एंट्रेंस बिल्कुल पीडब्ल्यूडी के पैरेलल कैपिटल इनक्लेव के साथ एंट्रेंस है, दूसरी एंट्रेंस इनकी जो है वो नेवल सोसाइटी के पास है। सेवेंटी से एटी परसेंट इसमें थर्टी सिक्स साइज़ है, फिर कुछ पाँच मरले और कुछ कनाल के प्लॉट्स हैं और बारह मरले के प्लॉट्स भी हैं, लेकिन seventy two eighty percent plot जो हैं वो थर्टी सिक्सटी सेवन मरला साइज़ है। इनकी तकरीबन डेवलपमेंट जो है सेवेंटी फाइव परसेंट ये डेवलप है सोसाइटी, प्रॉपर कंजस्टेड है। घर जो यहाँ पर हैं वो कंजस्टेड हैं, मतलब हर स्ट्रीट के अंदर तो ऑलमोस्ट फिल है सारी गलियाँ, और पानी, बिजली, गैस सब कुछ इधर अवेलेबल है। कुछ न्यू कटिंग गलियों में गैस अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन पानी और बिजली मिडिल क्लास कम्युनिटी के लिए बड़ी आइडियल सोसाइटी है। रेट्स भी इतने ज़्यादा नहीं है कंपैरेटिवली राइट लेफ़्ट सोसाइटी से, और इकनॉमिकली अगर कोई बंदा अपना घर बनाना चाहे या वहाँ घर बना बनाया लेना चाहे तो Jinnah Garden उनके लिए आइडियल है। तो इनसे जिसमें सबसे ज़्यादा इनमें तादाद प्लॉट्स हैं सेवन मरला की, उनकी डिस्कशन करूँगा, प्राइस भी उन्हीं की बताऊँगा मैं आपको। सेवन मरला इसमें सबसे पहले आ जाती हैं, कुछ इसके प्लॉट्स जो हैं वो भी जस्ट फाइलें हैं, नंबर लगा हुआ है, स्ट्रीट्स उनकी मेंशन है मैप के अंदर, लेकिन वो अभी जस्ट फाइलें हैं, ऑन ग्राउंड कुछ नहीं है, अभी सोसाइटी ने उनकी लैंड क्लियर नहीं करवाई। ये लास्ट टू थ्री ईयर से आपको पता है कि गवर्नमेंट सोसाइटी होने की वजह से ज़रा थोड़ी सी स्लो है, लेकिन जिस लोकेशन के ऊपर ये इस वक्त वाक़ है उस हिसाब से इसकी फ़ाइल की प्राइस कुछ भी नहीं है। लोगों ने कुछ वेट किया भी हुआ हुआ लेकर इसके अंदर कुछ लोग वेट कर भी रहे हैं, लेकिन जो लोग वेट करते हैं थोड़ा सा वेट तो उन्हें ज़्यादा करना पड़ता है, लेकिन जब इनकी प्राइस अप होती है, जो गलियां कटिंग में आती हैं तो उनकी प्राइस अच्छी खासी बढ़ जाती है। जिस तरह के इस वक्त फ़ाइल जो है Jinnah Garden फ़ेज़ वन की वो ग्यारह लाख रुपये से लेकर साढ़े तेरह चौदह लाख रुपए तक मैक्सिमम है। इसमें लोकेशन मैटर करते हैं, कुछ स्ट्रीट बिल्कुल डेवलप जो एरिया है उसके साथ जुड़ी हुई हैं, वहाँ रेट ज़रा अच्छा है फ़ाइल का। कुछ स्ट्रीट बिल्कुल एंड पे जाकर हैं और वो ज़रा दूर हैं डेवलप एरिया से, तो उनका रेट जो है वो मिनिमम है, जैसे ग्यारह बारह लाख रुपए।
ये टोटल अमाउंट 11-12 लाख रुपया या 14 लाख रुपया ये टोटल फाइल की अमाउंट होती है। इसके अलावा कुछ पे नहीं करना पड़ता, कोई डेवलपमेंट चार्जेस नहीं पे करने पड़ते। जैसे ही कटिंग स्टार्ट होती है रेट 35 प्लस चला जाता है। जैसे ही वहाँ गलियाँ प्रॉपर कट जाती हैं, सीवरेज डल के पोजेशन होने शुरू हो जाता है तो रेट आपका 50 से 60 के दरमियान फॉल करता है। कुछ अच्छी गलियों का रेट जो है वो 60 प्लस भी चला जाता है। और इस वक्त जहाँ गैस नहीं है वो गलियाँ 70 से लेकर 90 95 के दरमियान में उनकी ऐसी हैं जहाँ पानी, बिजली, गैस सब कुछ अवेलेबल है। उनकी प्राइस 90 से स्टार्ट होकर 120 125 तक भी है सेवन मरला की प्राइस। सिर्फ इस वजह से कि उनकी लोकेशन कुछ की अच्छी है, कुछ लेवल है, क्योंकि कुछ अप्स एंड डाउन गलियाँ भी हैं। तो जहाँ बेसमेंट वाला प्लॉट होता है ऑब्वियसली उसकी प्राइस कम होती है, जो लेवल प्लॉट होता है उसकी प्राइस अच्छी होती है। वीडियो बना बनाने का बताने का मकसद ये था कि बहुत सारे लोगों जिनके पास बजट जो है वो दो, सवा दो या पौने दो का होता है, दो करोड़ का, उन्होंने घर ख़रीदना होता है तो यहाँ घर भी मिल जाता है। और अगर कोई प्लॉट लेके ख़ुद अपना घर बिल्ड भी करना चाहे तो इसी बजट के अंदर उनका घर भी वहाँ तैयार हो जाता है, सेवन मरला। और ये एक कंजेस्टेड कम्युनिटी है, सारी तकरीबन सहूलतें उधर मौजूद हैं Jinnah Garden के अंदर। और दूसरा यहाँ से इस्लामाबाद मूव करना भी ईजी है, मेन एक्सप्रेसवे के बिल्कुल करीब है। तो इसमें अगर कोई शख्स फ़ाइल लेना चाहता है तो वो बड़ी माइनर सी प्राइस की है, लेकिन उसके अंदर इंतज़ार है। वो इंतज़ार आपका दो तीन साल पे भी जा सकता है और वो चांसेस उसके ये हैं कि कोई मैनेजमेंट अच्छी आ जाए, लैंड क्लियर करवा दे, तो ये एक साल के अंदर अंदर भी कुछ पॉसिबिलिटी होती है, क्योंकि जो डेवलप गलियाँ डेवलप एरिया के करीब तरीन होता है उनके चांसेस ज़्यादा होते हैं जल्दी डेवलप करने के। बाकी आ, किसी किस्म का इस Jinnah Garden की फ़ाइल से प्लॉट से रिलेटेड कोई असेसमेंट लेनी हो, कोई सेल परचेज से रिलेटेड कोई आपसे क्वेश्चन हो तो गिवन नंबर पे कॉल करें, मैं और मेरी टीम इंशाल्लाह हाजिर हैं। कोशिश हमारी होती है कि जो एक्चुअल पोजीशन है उससे लोगों को आगाह किया जाए। और जो लोग छोटी इन्वेस्टमेंट के लिए कोशिश करते हैं घर बनाने के लिए, या जिनके पास थोड़ी सी अमाउंट होती है वो कहते हैं कोई ऐसी चीज़ लेकर वेट किया जाए कि वो डबल या ट्रिपल हो जाए, उसकी अमाउंट चाहे दो सौ तीन साल लग जाए, तो उनके लिए इनकी फ़ाइल्स आइडियल है कि वो फ़ाइल्स ले लें और थोड़ा वेट कर लें तो इंशाल्लाह उन्हें अच्छा गेन आ जाएगा। तो बाकी किसी किस्म का कोई क्वेश्चन हो ज़रूर कॉल किया करें, ज़रूर इन्फॉर्मेशन लें, इंशाल्लाह हमारी कोशिश होती है आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन दें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझे इजाज़त दें। आपका होस्ट चौधरी कामरान, अल्लाह हाफिज़।